इस्राइल के शहरों पर हमास के चौकाने वाले हमले के बाद से ही एक नाम काफी शर्चा में है और ये नाम है यहया सिन्पार हमास में इसमाइल हानिया के बाद नमबर दो का नेता कहा जाता है यहया सिन्पार उसे फिलिस्तीन का उसामा बिन लादिन भी कहते हैं इस्राइल का दावा है कि 7 अक्टूबर को हुए हमलों के पीछे यहया सिन्पार का ही दिमाग था उसी ने इस्राइल पर आतंकी हमले की साजिश रची थी 1922 में जन्वे सिन्पार का पूरा नाम यहया इब्राहिम हसन सिन्पार है वो दक्षणी गाजा के खान यूनिस शहर में पला वढ़ा उस दौर में ये शहर मिस्तर के कंट्रोल में था इस्राइली सेनाओं ने उसके होमटाउन के नाम पर सिन्पार को खान यूनिस का कसाई कहा है रिपोर्टरों के अनुसार सिन्पार का परिवार पहरे अश्कलोन में बसा हुआ था जो अब दक्षण इस्राइल में है लेकिन 1948 में इस्राइल द्वारा अश्कलोन पर नियंतरन यानी कंट्रोल करने के बाद उन्हें गाजा में स्थाना नंतरित होना पड़ा अश्कलोन को पहले अल मजदल के नाम से जाना जाता था सिन्वार ने गाजा में इस्लामिक उनिवर्सिटी में अर्भी में ग्रेजुएशन किया था याहया सिन्वार में साल 1988 में दो इस्राइली सैनिकों का अपहरन करके उनकी खत्या कर दी थी इस मामले में उसे इसराइल ने गिरफतार किया और उसे उम्रकैद की सदा सुनाई सिन्वार ने कुल मिलाकर करीब 24 साल जील में बिताए लेकिन साल 2011 में कैदियों की अदला बदली में उसे छोड़ दिया गया इसके बाद वो गाजापती चला गया और हमास जोइन कर लिया हुआ यू की हमास की सैने शाखा इस अल दीन अलकसम ब्रिगेट की टीम ने 2006 में इसराइल के इलाके में घुसने के लिए सुरंग का इस्तमाल करते हुए एक सेना चौकी पर हमला कर दिया उन्होंने दो इसराइली सैनिकों को मार दिया और कई को घायल कर दिया साथ ही एक सैनिक गिलाद शालित को पकड़ लिया शालित पांच साल तक हमास की कैद में था जिसे 2011 में कैदियों की अदला बदली में रिहा किया गया हलाकि शालित की रिहाई के बदले इसराइल ने 1027 फिलिस्तीनी और इसराइली अरब कैदियों को रिहा किया था उनमें से एक था सिनवार भी रिहाई के बाद के सालों तक हमास में सिनवार का कद बढ़ता चला गया साल 2015 में सिनवार को अमेरिका ने Wanted International Terrorist के लिस्ट में डाल दिया अमेरिकी विदेश विभाग के एक डॉक्यमेंट में सिनवार को आतंकी खोशित करते हुए कहा गया कि हमास की सैने शाखा इस दीन अलकसम ब्रिगेट की स्थापना में उसकी एहम भूमिका थी वहीं साल 2017 में सिनवार को गाजा में हमास का प्रमुख बना दिया गया वहीं अब इसराइली सेना और पूरे इसराइल का कहना है कि हमास ने जो 7 अक्टूबर को इसराइल पर हमला किया था उसकी पूरी प्लानिंग सिन्वार नहीं की थी और अब पूरा इसराइल सिन्वार की तलाश में जुटा हुआ है फिलाल असब वीडियो में इतना ही देश और दुनिया से जोड़ी खबरों के लिए लोकमत हिंदी को जरूर सब्सक्राइब करें